सारी लोग बात करते हैं कि लड़के होने के क्या पर्क्स है मैं आपको बताती हूँ कि लड़के होने के क्या पर्क्स नहीं है What they actually go through तो यह पैदा होते हैं तो लड़ू बढ़ जाते हैं अरे घर में लड़का हुआ है उस खुशी के बाद लड़का हो तो गया है अब बनेगा क्या IIT क्रैक करेगा, डॉक्टर बनेगा या कुछ बहुत बड़ा करेगा विचारे ने बोलना शुरू भी नहीं किया है और सीधा उसका करियर गोल डिसाइड हो चुका है आर्टिस्स बनना चाहता हो क्या पता, वो अक्टर बनना चाहता हो कोई उन्हें रोकता नहीं है पर हां, एक्सपेक्ट यही किया जाता है कि वो IIT ऐसा ही कुछ क्रैक करके अपनी लाइफ में आगे बड़े लड़कों में लड़कों से जादा स्ट्रेंथ होती है पर इसका मतलब यह नहीं है ना कि उनके पापा लोग जब मन किया चप्पल उठा के उन्हें दो भी गाट की तरह पीट डाले इस और इस और सो गो थू हरास्मेंट बहुत ऐसी लड़किया होती है जो उन्हें मॉलेस्ट करती है कोज उनके लिए कोई लौ नहीं है उन्हें चार दोस्तों से बोलेंगे तो उल्टा उनके ओपर हस दिया चाहेगा कि उज़े तो मजे ले लेने चाहिए शादी.com की प्रोफाइल देख रही थी तो लड़कों के लिए एक्सपेक्टेशन्स इतनी हाई हो चुकी है तो मैं लाइफ में घंटे से कुछ नहीं हो काड़ा है और तुम अपने शादी.com की प्रोफाइल पर जाके ये लिखती हो कि मुझे एक लड़का चीज इसका 50 लाग का पैकेज होना चीए और वो 24-25 साल का ओनाची है How is this possible girl? You're not even doing anything दिमाब में पहले से ही डाला जाता है कि भाई जादा का माँ जादा का माँ वरना कोई बाप अपनी लड़की नहीं देगा कि रो नहीं सकते हैं अपने emotions नहीं दिखा सकते हैं तूटने पे किसी को बता नहीं सकते हैं अपने फादर को जाके हग नहीं कर सकते हैं अपने फादर को emotions नहीं दिखा सकते हैं कौन कहता है लड़का होना असान है